Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. And आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ D L Ed third D L Ed fourth semester की internship फ़ाइल। जैसे कि uh, मैंने प्रीवियस वीडियो में uh, आपको बताया था कि इंट्रोडक्शन कैसे देंगे फ़ाइल का, तो इंट्रोडक्शन का पार्ट किस तरीके से बनाएँगे वो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी थी, आपने वीडियो भी देखी होगी। तो उसमें बहुत से लोगों का कमेंट था कि उसके आगे कैसे बनाएँगे, तो मैंने अभी कंप्लीट वीडियो नहीं अपलोड किया उसका, क्योंकि जैसे कि नेटवर्क इशू था और फ़ाइल पीडीएफ बहुत बड़ा हो जा रहा था फ़ाइल का, तो मैं अपलोड नहीं कर पा रही थी, इसलिए मैंने थोड़ा टाइम लिया, लेकिन मैंने उनको कह दिया था कि मैं अपलोड कर दूँगी। तो जैसे कि आप सभी जान रहे हो कि बहुत कंफ्यूजन है कि फ़ाइल कैसे बनेगी और फ़ाइल किस तरीके से बनानी है। तो स्टार्टिंग का पोर्शन तो मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बता दिया था कि किस तरीके से बनाना है, तो ये आप देख लीजिए फ़ाइल किस तरीके से बन रही है। वही सेम चीज़ मैं यहाँ पे स्टार्टिंग का दिखा रही हूँ, उसके आगे का मैं यहाँ पे कंटिन्यू करूँगी। एंड इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, मे बी आज शाम या कल, मे बी कल मिल जाएगी, क्योंकि थोड़ा डेटा का प्रॉब्लम है, नेटवर्क नहीं है, इसके वजह से मैं अपलोड नहीं कर पा रही थी। तो इंट्रोडक्शन का पार्ट तो ये देखिए सेम ही है, और अभी तक जिसने देखा नहीं है वो जाके प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, तो वो जाके प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, या तो फिर मैं यहीं पे एक कंटिन्यू कर रही हूँ आपका, वहीं से आप स्टार्टिंग का देख सकते हो। और उसमें मैंने इंट्रोडक्शन का पार्ट बताया था कि किस तरीके से बनाना है, उसके बाद हम कंप्लीट करेंगे। तो जैसा कि मैंने जैसे बताया था कि क्या बनाना है, किस तरीके से बनाया है, उसमें मैंने कंफर्म नहीं किया था उस वीडियो में, क्योंकि मैं कंफर्म करना चाहती थी कॉलेज वालों से, प्राइवेट कॉलेज वालों से कि किस तरीके से बनना है। तो जैसा कि मैंने कांटेक्ट किया उनको, तो मुझे पता चला कि उनके में जैसे लेसन प्लान बनते हैं ना, पहले बनते थे, उस तरीके से बनाने के लिए बोला है। बाकी डाइट में या गवर्नमेंट कॉलेज में अभी ऐसा कुछ नहीं बोला गया है कि फ़ाइल किस तरीके से बनानी है। एक दो कॉलेज है जो लेसन प्लान बनाने के लिए कह रहा है, तो उनको भी नहीं पता किस तरीके से बनाना है, तो उन्होंने बस बताया कि लेसन प्लान बनाने के लिए कह रहे हैं। तो देखिए ये इंट्रोडक्शन के बाद यहाँ से आप पाठ योजना निर्माण किस तरीके से करेंगे, लेसन प्लान का इंट्रोडक्शन का पार्ट आप दोगे। तो ये लेसन प्लान क्या है इसमें ये देखिए, यहाँ पे बताना है कि आप क्या-क्या टॉपिक लेसन प्लान में आप इंक्लूड करते हो। तो यहाँ पे आप इसको राइट करोगे, अपने नोट डाउन करोगे अपने कॉपी में। देन उसके बाद आता है आपका निर्धा निर्धारित विषय वस्तु, यानी आप जो सब्जेक्ट लेसन प्लान बना रहे हो जिस सब्जेक्ट का, आपको यहाँ पे मेंशन करना है। तो उसके लिए आपको इंडेक्स बनाना होगा, जिसमें आपको इंक्लूड करना होगा कि आप पर्टिकुलर सब्जेक्ट का बना रहे हो, किस सब्जेक्ट का बना रहे हो, कौन सी क्लास का है। तो यहाँ पे आपको क्रम संख्या, विषय, प्रकरण, प्रकरण का मतलब आपका टॉपिक होगा, और कक्षा यानी क्लास, दिनांक, आप जिस डेट को आपने टीचिंग की है, जैसा कि टीचिंग तो प्रॉपर तरीके से नहीं हो रही थी और नहीं हुई है आपकी, और इसलिए मैं आपको लेसन प्लान प्रोवाइड नहीं कर रही थी और आपको डिटेल पूरी नहीं बताया था मैंने, because क्योंकि कहीं कहीं पे नहीं बोला जा रहा है लेसन प्लान बनाने के लिए। लेकिन फॉर जैसे मैंने बताया नंबर तो उनको देना है, तो अगर वो फोर्स कर रहे हैं कि लेसन प्लान बनाना है तो आप इस तरीके से बना सकते हो। और इसमें आप अभी लेसन प्लान का तो नहीं कह सकते कितना बनाना है, लेकिन लास्ट टाइम की तरह ट्वेंटी बना बनाया गया था लास्ट टाइम, और तो इस टाइम मे बी ट्वेंटी फिफ्टीन ऐसे बनाने होंगे। लेकिन मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कि आपके कॉलेज वाले अगर लेसन प्लान बोल रहे हैं बनाने के लिए तो आप इसको लिख सकते हो। तो आपको ये इंडेक्स लिखना है, इंडेक्स में आपको एक पेज लगाना है यहाँ पे, जैसे कि मैंने यहाँ पे ब्लैंक छोड़ दिया है, आप यहाँ पे इस एरिया को इंडेक्स की तरह बना लीजिएगा। यहाँ पे आप जितने भी twenty lesson plan, fifty lesson plan, क्रम संख्या डाल के आप विषय डाल के प्रकरण डाल डाल के आप लिख सकते हो। उसके बाद आता है आप पाठ्य योजना की बात करें तो आज मैं आपको बताऊंगी कि पाठ्य योजना किस तरीके से बनानी है। आपको अगर क्लास सिक्स के लिए बनानी है तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। और अगर मैं व्याकरण पढ़ा रही हूँ तो विलोम शब्द क्या है आपको ये बता सकते हो। तो आपको सामान्य उद्देश्य लास्ट टाइम की तरह आपको लेसन प्लान बनाना है। उसके बाद विशिष्ट उद्देश्य डालना है, और विशिष्ट उद्देश्य में आपको ज्ञानात्मक उद्देश्य, बोधात्मक उद्देश्य, प्रयोगात्मक उद्देश्य, तीन टॉपिक इंक्लूड करना है इस बार, ठीक है। उसके बाद भावात्मक उद्देश्य भी आपको डालना है, एंड कौशलात्मक उद्देश्य क्या है, आपके सब विशिष्ट उद्देश्य में यहाँ तक आपको कवर करना है, ठीक है। यहाँ तक आपका विशिष्ट उद्देश्य में आता है। देन आपको टीचिंग एड्स या शिक्षण सामग्री क्या होती है आप यहाँ पे बताओगे। अगर आपने मोहल्ला टीचिंग की है तो नहीं यूज़ की है तो आप नहीं लिख सकते, तो ये डस्टर नहीं लिख सकते आप, यहाँ पे बस बुक लिख सकते हो, और आपने ऑनलाइन जो सोर्स यूज़ किया होगा वो लिख सकते हो यहाँ पे, इसलिए मैंने आपको बता रही हूँ यहाँ पे। उसके बाद आता है पूर्व ज्ञान क्या है। पूर्व ज्ञान आपका पहले चेक करोगे कि बच्चों को किस तरीके से पढ़ाया है और किस तरीके से बच्चे पढ़ चुके हैं, कितना उनको नॉलेज है, तो प्रीवियस नॉलेज चेक करोगे। और अगर मैंने बताया ना जैसे कि आपके प्राइवेट कॉलेज वाले बोल रहे हैं लेसन प्लान, तो आप वही लास्ट टाइम की तरह छाप लोगे, उसी तरह से बनाना है, क्योंकि अगर अगर वो फोर्स कर रहा है उसी तरीके से बनाने के लिए तो आप इसी तरीके से कॉपी कर सकते हो। तो हिंदी का है ये प्रस्तावना प्रश्न, आपका इंट्रोडक्शन का क्वेश्चन आता है, आप यहाँ पे चेक कर लीजिए। फिर आपका उद्देश्य कथन आता है, अनाउंसमेंट ऑफ टॉपिक या हम कह सकते हैं उद्देश्य कथन, ठीक है। तो आप बताओगे बच्चों को हम क्या पढ़ रहे हैं। देन प्रेजेंटेशन आता है, तो प्रेजेंटेशन पे आप ब्लैक बोर्ड वर्क आपको डालना है, और इस तरीके से छात्र अध्यापिका क्रिया, शिक्षार्थी क्रिया।
आपको डालनी है। तो ये कंप्लीट आपका ये लेसन प्लान इस तरीके से बनेगा। तो विलोम शब्द में आप पुनरावृत्ति प्रश्न क्रियाकार आपका ये कंप्लीट हो जाता है और आप इस एक्स्ट्रा इंक्लूड कर सकते हो विलोम शब्द इस तरीके से बना के। दूसरी योज पाठ योजना बात करूँ हिंदी की तो ये भी आपका व्याकरण से ही है और इसमें हम सर्वनाम और सर्वनाम के भेद देखेंगे कि कितने भेद होते हैं और क्लास सिक्स के लिए, सेवन्थ के लिए कर सकते हो। तो इसमें आप वही सेम सामान्य उद्देश्य, विशिष्ट उद्देश्य तो अलग होता है, सामान्य उद्देश्य किसी भी सब्जेक्ट के लिए, सेम सब्जेक्ट के लिए एक ही होता है। तो आप इस तरीके से लिखेंगे भावात्मक उद्देश्य और आपको इस तरीके से कंटिन्यू करना है। आप ये देख लीजिए, आपको श्यामपट वर्क या आपने जहाँ से बुक से पढ़ा है उसका पिक्चर यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं थोड़ा सा अच्छा लगने के लिए। ओके, ये बेसिकली मैंने कंफर्म करके आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिकॉज़ मैंने पता किया तो प्राइवेट वाले बोल रहे थे कि उनके कॉलेज में लेसन प्लान बनाने के लिए बोला गया है। बाकी डाइट में या अदर्स कॉलेज का ऐसा कुछ अभी नहीं सीन है क्योंकि अभी ट्वेंटी थर्ड को और ट्वेंटी फोर्थ को इंटर्नशिप आपकी ख़त्म होगी, मे बी किसी का डिले हो, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं बोला गया है। तो आप इसको लिख सकते हो जिनको बोला गया है, अदरवाइज़ जिनको अभी तक नहीं बोला गया है उनके लिए मैं जो भी उनके लिए टॉपिक बताया जाएगा किस तरीके से बनाना है उनके लिए मैं अलग से पीडीएफ वीडियो अपलोड कर दूंगी। और ये उनके लिए है जिनके कॉलेज में लेसन प्लान बनाने के लिए बोला गया है। और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। एंड अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए एंड ऐसे ही चैनल के साथ बने रहिए। एंड इस तरीके से आप देख सकते हो कि व्याकरण में हम क्या पढ़ेंगे, क्लास एट्थ के लिए विशेषण पढ़ेंगे, यानी एडजेक्टिव क्या होता है ये आपको बताना है। तो आपका ये लेसन प्लान इस तरीके से कंप्लीट होगा। और विशेषण क्या है सेम आप इस तरीके से क्वेश्चन कर सकते हो, उद्देश्य कथन, प्रस्तुतिकरण, और इसको स्लो में कर रही हूँ तो आपको ईजिली दिख जाए, अदरवाइज पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, डोंट वरी, आपको ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूँगी। ठीक है, पुनरावृत्ति प्रश्न, देन आपका गृह कार्य आ जाएगा, होमवर्क, गृह कार्य आपको लिखना है। आपका थ्री लेसन प्लान अगर बोला जा रहा है तो आप थ्री लेसन प्लान बना लेंगे। अगर आपको इन जो इसमें से कोई भी टॉपिक आपको पसंद आए तो बना लीजिए, क्योंकि मैं हिंदी के बहुत सारे लेसन प्लान आपको प्रोवाइड कर रही हूँ। ठीक है, तो आपको जो भी अच्छा लगे आपके अकॉर्डिंग वो आप इंक्लूड कर लीजिए। अगर थ्री लेसन प्लान बनाना है लास्ट टाइम की तरह तो आप थ्री लेसन प्लान ही बनाइए और आपको इतने में से कोई भी टॉपिक आपको पसंद आता है वो आप ले लीजिए, मैं आपको प्रोवाइड कर दे रही हूँ। मैं और भी लेसन प्लान प्रोवाइड करूँगी अदर सब्जेक्ट के भी, वो भी आप देख लीजिएगा, क्योंकि अभी नेटवर्क प्रॉब्लम थी और डेटा भी नहीं है मेरे फ़ोन में कि उतना कि मैं अपलोड कर पाऊँ, तो इसलिए मैं एक एक दिन बाद अपलोड करूँगी। तो आपको इसकी पीडीएफ मैं प्रोवाइड करती रहूँगी। तो अगर आप थ्री लेसन प्लान में उन सब में आपको कोई भी टॉपिक अच्छा नहीं लगा होगा तो ये नेक्स्ट आप ये सारे इंक्लूड कर सकते हो। काल क्या होता है, टेंस क्या होता है, ये आप इंक्लूड कर सकते हो उसको हटा के। तो ये भी मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ और भी लेसन प्लान मैं प्रोवाइड कर दूँगी आपको। तो आपको जो अच्छा लगे वो आप लिख लीजिए अपने कॉपी में, ठीक है। क्योंकि अगर आप एक ही जैसा सभी लिखोगे तो फिर अलग होना भी चाहिए ना, तो इसलिए मैं अलग-अलग टॉपिक का भी बता रही हूँ। ये सर्वनाम के भेद, इसमें भी थोड़ा सा अलग लिखा हुआ है, तो पहले वाला जो मैंने बताया उसमें थोड़ा डिफरेंट था, ये डिफरेंट है। तो आपको जो भी आपको सूटेबल लगे you can write in your notebook, otherwise आपकी चॉइस है, और भी लेसन प्लान मैं प्रोवाइड कर दूँगी। ओके, एंड तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि किस तरीके से लेसन प्लान बनाना है। And most important thing, introduction आपको बनाना है। जो स्टार्टिंग का मैंने इंट्रोडक्शन पहले भी मैंने बता दिया था, प्रीवियस वीडियो में भी मैंने बताया था, वही आपका इम्पोर्टेंट थिंग है कि आपको क्या कहना चाह रहे हो, कि आपको बताना है कि आपकी टीचिंग किस तरीके से हुई है, बेसिकली आपके प्रेरणा साथी के साथ हुई है, तो वो आपको बताना ज़रूरी है। अदरवाइज़ ये लेसन प्लान का कोई वैल्यू वैल्यू नहीं है अगर जब तक आप इंट्रोडक्शन अच्छी तरीके से नहीं देखोगे, क्योंकि अंदर का तो कोई देखता नहीं है फाइल, अगर देखता है तो आपकी स्टार्टिंग देखती है। तो स्टार्टिंग का आप थोड़ा अच्छा बनाइएगा, अट्रैक्टिव बनाइएगा, ताकि आपको फुल मार्क्स मिल जाए। ओके, एंड आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर ले, सब्सक्राइब कर ले, एंड कोई भी प्रॉब्लम हो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं अवेलेबल रहूँगी, आपको उसका आंसर मिल जाएगा। Okay, thank you.